आपको एक बहुत बड़ी अपडेट देनी थी काउंसलिंग से लेटेड इसमें आपकी कुछ कोर्सिस की काउंसलिंग यहाँ पे शुडूल आ चुका है इसमें आपको रिजल्ट आफ एड्मिशन टेस्स पे क्लिक करेंगे जैसी इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक नियावा पेज ओपिन होगा कुछ इस तरीक एगा पेज ओपिन हो जाएगा इसमें आपको साय रिजल्ट दिख जाएंगे उसके बद काउंसलिंग आपको यहाँ पर आना है काउंसलिंग कम एड्मिशन शेडूल इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका अभी बिल सेप्टंबर सेप्टंबर तक आपको इसमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने एट सेप्टंबर तक यह लोग वेरिफाइब करेंगे न्युक्पो अगर कुछ गलती निकलती है तो आपको बता दिंगे 10 सेप्टंबर को ही पर 11 सेप्टंबर को आपको व्हाला गलत होगा आपको, फिर 12 सेप्टमबर को यह व्लोग वैरिफाई करेंगे, जो किया है, आपने दुबार से अपलोड किया होगा अपना डॉकुमेंट जो आपका गलत था, उसके बाद 13 से 14 सेप्टमबर तक कि इन दोनों के बीच में, आपका यहाँ पे फर्म लिस्ट आएग में, उसके बाद 15 से 18 सेप्टमबर में 3 दिन का टाइम मिलेगा आपको, जह है इसमें आपको फीस पे करने के लिए, चार दिन का टाइम मिलेगा, एक चीज़ इसमें और जो है, इनोंने बहुत अच्छी एल्ट के लिए, कि 19 सेप्टमबर तक इनोंने ए ग्रेस पिरिड भी उसके मतलब किया है, यासे कि कोई बच्चे जो है 18 सेप्टम तक वीस पे नहीं कर पाता है, तो लास्ट यह इनोने क्या था कि पर उसका चांस कादम कर दिया था, कि अब वो फीस पे नहीं कर पाएगा, उसका आदम मिशन कर दिया गा, लेकिन इस बाए हमने और क्या कि आप fine के साथ fee pay कर सकते हैं, जिनके first firm list में student का list में नाम होगा, अगर वो 15th लेकर 18 September तक fees pay नहीं कर पाते हैं, तो उनको दो दिन का मौका और दिया जाएगा, वो fine के साथ अपनी fees pay कर सकते हैं, यह बहुत अच्छी चीज इन्होंने, जह है अपनी, अपनी, इसमें add किया है, उसके दुबारा से फिर documents upload करने होंगे, जानि आपको first firm list के लिए तो upload करने ही पड़ेंगे, जिनकी waiting आईए, उनको भी documents आपड़ेंगे, लेकिन, जब यहाँ पर fees payment कर देंगे, first firm list वाले, और जो admission seat बचेंगी, तो फिर second firm list के लिए, last year, आपको दुबारा से documents upload नहीं करने थे, उसके बार फिर तीसरी बार भी documents को upload करना, तो यह जितना हमें समझ में आया है, उसके एसाब से हमने आपको सब कुछ कुछ बता दिया, कि इसमें किसी students के गर waiting है, तो उसके तीन बार उसको document जो upload करने पड़ सकते हैं, और जिसका selected हैं, सिर्फ उसको एक बारी documents upload करना है, वैसे इन्होंने काफी कुछ पूर ही change कर दिया है, एक तरीके से, तो अभी सिर्फ इन ही courses की आपका schedule आया है, वो भी faculty of engineering technology में, आपका 11th class का schedule कब आ सकता है, तो यह आपका पड़सर तक schedule आ सकता है, यह किस बेस पे कह रहा है, तो कि 17th अगर्स को आपका आपका engineering technology में result आये और 19th में आपका senior secondary class 11th का result आया था, तो ऐसे में दो दिन लगे थे, तो ऐसे में schedule में भी हो सकता है, दो दिन लग जाए, आपका आपका आज 2 September को, इसका schedule आ चुका है, तो 4 या 5 September को, यह पर हो सकता है, कल ही आपका class 11th का भी schedule आजा है, जैसे schedule आएगा, आपको इस channel प advice आप ना ले ले, जो इस पारे में जानता हो, उससे आप लोग advice ले सकते हैं, या फिर इस channel पे आपको live विल्कुल करके दिखाये जाएगा, कि किस तरीके सा आप को counseling करनी है, तो इस channel को इक बार ज़रूर visit कर लिएगा, अपनी counseling करने से पहले, कोई भी question आपको counseling के related हो, तो जैसी counseling आईगी, आपको यहाँ पर update कर दिया जाएगा, और result आपके दिखर करके आई रहे, VA का result भी इंशाला जल्दी ही आपका आजाएगा, काफी results है, अपलोड एकदम से मतलब सारे यहाँ पर डगिया कर दिया है, और counseling का भी ऐसा ही कुछ होगा, देखे, एकदम से इतन बचते हैं courses, उनका भी schedule जल्दी ही आने के chances है, तो बस आप लोग इस channel से जोड़े रहेगेगा, आप लोग को इस प्याएगा,